ऑडियो सिक्स युग यज्ञ पद्धति, लेखक पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य। चौदह, आरती। चौदह एक, प्रेरणा। आरती परमात्मा से आर्त भाव से की गई प्रार्थना है। आरती की ज्योति आत्मा के प्रतीक होती है। आत्म चेतना को परमात्मा चेतना के प्रति समर्पित रहना चाहिए। अपने क्रियाकलापों को परमात्मा के आसपास उनके अनुशासनों की मर्यादा में ही चलाना घुमाना चाहिए। देवदूत, महापुरुष वही व्यक्ति होते हैं जो अपनी जागृत प्रतिभा आत्मज्योति को ईश्वरीय अनुशासनों के अनुरूप ही चलाते रहते हैं। उन्हें परमात्मा की समीपता का अनुभव बराबर होता रहता है। श्रेष्ठ विचार एवं श्रेष्ठ आचरण के लिए शक्ति प्रवाह के रूप में उन्हें परमात्मा की अनुकंपा सतत मिलती रहती है। हम भी अपनी प्रतिभा भगवान को सौंपकर महान बन सकते हैं। चौदह दो, क्रिया और भावना। आरती तैयार करें। प्रतिनिधि उसे लेकर देवमंच के पास पहुँचे। जिन याजकों के पास दीप यज्ञ की थालियाँ हैं, वे जलते दीपकों सहित उन्हें उठाकर बैठे बैठे ही आरती करें। नीचे लिखे अनुसार भावना हृदय में धारण कर आरती बोले, हे ईश्वर, हम महापुरुषों से प्रेरणा लेकर आपके प्रति समर्पित जीवन जीना सीखे। आपके अनुशासन में हमारा श्रम, समय, प्रभाव, ज्ञान, धन सभी चले और धन्य बने। हम भी महापुरुषों की तरह ऊपर उठे और आपकी समीपता का अनुभव करते रहें। ॐ यं ब्रह्म वेदान्तविदो वदन्ति परं प्रधानं पुरुषं तथान्ये। विश्वोद्गतेः कारणमीश्वरं वा तस्मै नमो विघ्नविनाशनाय। ॐ यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुन्वन्ति दिव्यैः स्तवैः वैर्देः साङ्गपदक्रमोपनिषदैः।
देहे गायन्ति यं सामगाः। ध्यानावस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो। यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणाः देवाय तस्मै नमः। ईश्वर को समर्पित व्यक्तियों से प्रेरणा प्राप्त करने के भाव से आरती ली जाए, उसमें अपना सहयोग देने की भावना से अंशदान चढ़ाया जाता है। आरती सबके पास घुमाते रहे, हिंदी की आरती गाते रहे। गायत्री स्तुति, जयति जय गायत्री माता, जयति जय गायत्री माता। सतमार्ग पर हमें चलावो, जो है सुखदाता, जयति जय गायत्री माता। आदिशक्ति तुम अलख निरंजन, जग पालन करत्री, माँ जग पालन करत्री। दुख शोक भय क्लेश कलह, दारिद्र दैन्य हरत्री, जयति जय गायत्री माता। ब्रह्मरूपिणी प्रणत पालिनी जगत धात्री अम्बे, माँ जगत धात्री अम्बे। भव भयहारी जनहितकारी सुखदा जगदम्बे, जयति जय गायत्री माता। भयहारिणि भवतारिणि अनधे अज आनंद राशि, माज आनंद राशि। अविकारी अधहरि अविचलित अमले अविनाशी, जयति जय गायत्री माता। कामधेनु सतचित आनंदा, जय गंगा गीता, माँ जय गंगा गीता। सविता की शाश्वती शक्ति तुम सावित्री सीता, जयति जय गायत्री माता। ऋग यजु साम अथर्व प्रणयनी प्रणव महामहिमे, माँ प्रणव महामहिमे। कुंडलिनी सहस्रार सुषुमणा शोभा गुण गरिमे। जयति जय गायत्री माता। स्वाहा स्वधा शची ब्रह्माणि राधा रुद्राणी मा राधा रुद्राणी। जय सतरूपा वाणी विद्या कमला कल्याणी। जयति जय गायत्री माता। जननी हम है दीनहीन दुख दारिद्र के घेरे, दुख दारिद्र के घेरे। यद्यपि कुटिल कपटी कपूत तौ बालक है तेरे। जयति जय गायत्री माता। स्नेह सनी करुणामयी माता, चरण शरण दीजे। माँ चरण शरण दीजे। बिलख रहे हम शिशु सुत तेरे, दया दृष्टि कीजे। जयति जय गायत्री माता। काम क्रोध मद लोभ दंभ दुर्भाव द्वेष हरिये, दुर्भाव द्वेष हरिये। शुद्ध बुद्धि निष्पाप हृदय मन को पवित्र करिए। जयति जय गायत्री माता। तुम समर्थ सब भांति तारिणी, तुष्टि पुष्टि त्राता। माँ तुष्टि पुष्टि त्राता। सतमार्ग पर हमें चलावो, जो है सुखदाता। जयति जय गायत्री माता। जयति जय गायत्री माता। जयति जय गायत्री माता। सतमार्ग पर हमें चलावो, जो है सुखदाता। जयति जय गायत्री माता।
यज्ञ भगवान की प्रार्थना। यज्ञ रूप प्रभो हमारे, भाव उज्जवल कीजिए। छोड़ देवे छल कपट को, मानसिक बल दीजिए। वेद की बोले ऋचाए, सत्य को धारण करे। हर्ष में हो मग्न सारे, शोक सागर से तरे। अश्वमेधादिक रचाए, यज्ञ पर उपकार को। धर्म मर्यादा चला कर लाभ दे संसार को। नित्य श्रद्धा भक्ति से यज्ञादि हम करते रहे। रोग पीड़ित विश्व के संताप सब हरते रहे। कामना मिट जाय मन से पाप अत्याचार की। भावनाएँ शुद्ध होवे यज्ञ से नर नारी की। लाभकारी हो हवन हर जीवधारी के लिए। वायु जल सर्वत्र हो शुभ गंध को धारण किए। स्वार्थ भाव मिटे हमारा, प्रेम पथ विस्तार हो। इदं न मम का सार्थक, प्रत्येक में व्यवहार हो। हाथ जोड़ झुकाए मस्तक, वंदना हम कर रहे। नाथ करुणा रूप करुणा, आपकी सब पर रहे। यज्ञ रूप प्रभो हमारे भाव उज्जवल कीजिए। छोड़ देवे छल कपट को, मानसिक बल दीजिए। पंद्रह, हमारा युग निर्माण सतसंकल्प। पंद्रह एक, प्रेरणा।
सतसंकल्प हमारे मिशन के आधारभूत सिद्धांतों और मान्यताओं का सार संग्रह है। पूजा, जप आदि के अंत में इसका पाठ नित्य किया करें। ऐसा करने से आपको न केवल श्रेष्ठ जीवन जीने की प्रेरणा मिलती रहेगी, वरन आप मिशन की आत्मा को पहचान कर उसके साथ एक रस भी हो सकेंगे। सत्संकल्प सामूहिक रूप से दोहराया जाए। एक, हम ईश्वर को सर्वव्यापी न्यायकारी मानकर उसके अनुशासन को अपने जीवन में उतारेंगे। दो, शरीर को भगवान का मंदिर समझकर आत्मसंयम और नियमितता द्वारा आरोग्य की रक्षा करेंगे। तीन, मन को कुविचारों और दुर्भावनाओं से बचाए रखने के लिए स्वाध्याय एवं सत्संग की व्यवस्था रखे रहेंगे। चार, इंद्रिय संयम, अर्थ संयम, समय संयम और विचार संयम का सतत अभ्यास करेंगे। पाँच, अपने आप को समाज का एक अभिन्न अंग मानेंगे और सबके हित में अपना हित समझेंगे। छह, मर्यादाओं को पालेंगे, वर्जनाओं से बचेंगे, नागरिक कर्तव्यों का पालन करेंगे और समाजनिष्ठ बने रहेंगे। सात, समझदारी, ईमानदारी, ज़िम्मेदारी और बहादुरी को जीवन का एक अविच्छिन्न अंग मानेंगे। आठ, चारों ओर मधुरता, स्वच्छता, सादगी एवं सज्जनता का वातावरण उत्पन्न करेंगे। नौ, अनीति से प्राप्त सफलता की अपेक्षा नीति पर चलते हुए असफलता को शिरोधार्य करेंगे। दस, मनुष्य के मूल्यांकन की कसौटी उसकी सफलताओं, योग्यताओं एवं विभूतियों को नहीं, उसके सद्विचारों और सत्कर्मों को मानेंगे। ग्यारह, दूसरों के साथ वह व्यवहार नहीं करेंगे जो हमें अपने लिए पसंद नहीं। बारह, नर नारी परस्पर पवित्र दृष्टि रखेंगे। तेरह, संसार में सत्प्रवृत्तियों के पुण्य प्रसार के लिए अपने समय, प्रभाव, ज्ञान, पुरुषार्थ एवं धन का एक अंश नियमित रूप से लगाते रहेंगे। चौदह, परंपराओं की तुलना में विवेक को महत्व देंगे। पंद्रह, सज्जनों को संगठित करने, अनीति से लोहा लेने और नवसृजन की गतिविधियों में पूरी रुचि लेंगे।
सोलह, राष्ट्रीय एकता एवं समता के प्रति निष्ठावान रहेंगे। जाति, लिंग, भाषा, प्रांत, संप्रदाय आदि के कारण परस्पर कोई भेदभाव न बरतेंगे। सत्रह, मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप हैं। इस विश्वास के आधार पर हमारी मान्यता है कि हम उत्कृष्ट बनेंगे और दूसरों को श्रेष्ठ बनाएंगे तो युग अवश्य बदलेगा। अठारह, हम बदलेंगे, युग बदलेगा। हम सुधरेंगे, युग सुधरेगा। इस तथ्य पर हमारा परिपूर्ण विश्वास है।